एस जैशंकर फिर से विदेश मंत्री फिर से विदेश मंत्री बनाए गए है एस जैशंकर बोधी सरकार के विबागों का बटवारा देखी अब लगबग लगबग फाइनल हो चुका है और वो जानकारी हम आप तक पहुंचा रहे हैं लेकिन एक चीज़ याद रखें डॉक्टर जैशंकर को ऐसे थर्ड ताइम सेकंड ताइम फॉरंड मिनिस्टर लेक्याना मिनिस्टर फॉर एक्सरनल लेक्याना मतलब इस सॉल वेरी इंपॉर्टन इस सिग्निफिकेंट आई सुब्रमान्यम जैशंकर दू स्वेय इन नेम शंकर साब, 1977 में जनाब उन्होंने इंडिया की फॉरंड सर्विस जॉइन की, 1977 में और 2019 में वो वजीर खारजा बने, 2019 में इससे आप अंदाजा लगा लें कि कितने बरस के बाद, तक्रीवरं 32 साल नोकरी करने के बाद, वो मुल्क के वजीर खारजा बने नरेंद्र बूदी, प्राइम मिनिस्टर हमारे, उनको फॉरंड पॉलिसी बहुत पसंद है, और वो फॉरंड पॉलिसी हर लीडर को एक मौका भी देती है, दुनिया पर में जाने का, हमारे वोटर देखते हैं कि आप सबसे मिल रहे हैं, तो वो तो मैं कहूंगा कि फिर स्पीड के साथ, डॉक्टर जेशंकर जो है, उसने मुलाकातें शुरू कर दी है, और उनको इस चीज का अंदाजा है, एक तरफ पाकिस्तान को आइसोलेट करना है, अपनी हर चीज को कंपेर करते हैं, इडिया के साथ और मंगला देश, कभी जेशंकर के साथ भी कंपेर करक करके देखें, और कभी अगर उनके पास रिपोर्टें माजूद हो, तो यह भी कोशिश करके देखें, कि वाशने डी सी में इंडियन जो डिप्लोमेटिक मिशन है, वो किस तरह भी करता है, यह हैं दोस्तों, दोस्तों आपको यह चीज तो पता हैं, कि नरिन मोदी जी तीस देख मंत्री अगर कोई है, तो मुझे नहीं लगता जैसंकर साब से अच्छा कोई होगा, या था, कि वो भारत के लिए सबसे बेस्ट विदेख मंत्री है, दोस्तों, जिस तरीके से अंतर राश्ट्री मंच पे भारत को रिप्रिजेंट किया, जैसंकर साब ने, वो सराहनी है, और जो सबसे प्रमुख काम, जैसंकर साब ने का, आप पाकिस्तान में उसको लेके अभी भी रोना दोना मचा हुआ है, कि मोदी जी तो तीसरी बार आगे, लेकिन जैसंकर साब को विदेख मंत्री नहीं बनना चीए, इसलिए, क्योंकि हर अंतर राश्ट्री मंच पे, जैसंकर साब ने जिस तरीके से दुनिया को ये बताया है, कि अगर आप पाकिस्तान में इन्वेस्ट करते हैं, पैसा भेजते हैं, तो वो डिरेक्ली आतंगवाद को फंडिंग होगी, जैसंकर साब ने ये बात ऐसे हवा हवाई में नहीं कहीं, उन्होंने का, उसामा बिन उन्होंने का, 9-11, 26-11, सब कुछ, विद्प्रूव एंड फैक्ट दुनिया को बताया है, पाकिस्तान से बात करना भी आतंगवाद को सपोर्ट करना है, इसलिए आज जैसंकर साब की वज़ज़ से भी पाकिस्तान काफी हद तक अलग तलग पड़ा हुए दुनिया से, तो को हम कभी, मैंने हमारे लिए ये कभी मनजूर नहीं है, तो हमें जो है, एक किसम से साबित करना है, कि जितना आप मैंने आतंगवाद का उप्योग करोगे, इसका आप ही को, इसका नेगेटिव रिजल्ट आप ही को भोगना होगा, मुझे लगता है कि पिछले जशक में ये साबित हो चुका है. आफिस संभालते ही, जो है वो इंगेजमेंट करनी है, लेकि डॉक्टर जे शंकर जो है, उसने आप इमाजिन करें कि पहले दिन ही काम शुरू कर दिया, सम्हो उन्हों ने अपना काम शुरू कर दिया, उनको पता है इस चीज़ का, कि हमारे लिए कितना जरूरी है ये खित चल जाएगा, कि क्या सिचूशन जो है, वो हमारे सामने है, जैश शंकर मेरे लिए ये बड़ा एक प्रविलेज है, आनर है, वो यहां पर सरफ करके गए वाशने डीजी में, और मैं उनको बड़ा करीब से जानता हूँ, उनकी एजुकेशन, उनकी परसनालिटी, उनका सार जो उनका एक सर्वस पदा एडिया है, देखें, इसमें दो चीज़े होते हैं, एक तो आपके अंदर नैशनलिजम हो, और दूसरा आपको फिकर हो अपनी लेगसी की, ये चीज़ें तब डिलिवर होते हैं, तो ना अगर आपके अंदर नैशनलिजम हो, हमारा फारं मिनिस् कि मतलब कुद्रत ने इसको क्या स्किल्स दियें, और स्किल्स दे के फिर वो उसको जिस तरीके से यूटिलाइस करता है, मतलब माला जाता है, सची में बतादू, मैं आपको बिलकुल बगहर किसी मतलब हैंकी-पहंकी के मैं आपको बिलकुल सीरियस मोट में बतादू, कि व कहा जाता है नहीं हीरा होता है वाकरी रखा है डिपलमेटिक फ्रेंट पे दुनिया के स्टेज पे डॉक्टर एस जेशंकर साथ मैं कहता हूं कि बड़े बड़े लोग गुजरे हैं शायद इसके मुकाबले का आदमी मुझे नहीं लगता कि होगा वेशिक पॉलिसी हमारी लेकिन कमसक्ब जो जिस तरीके से ये लेके जा रहें उस पे तोड़ा सा फोकस हमें भी रहना पड़ फॉसके साथ-साथ जो इनकी स्टेंथ है डक्टर जेश्चेंगर साथ की उनकी एकॉनमी भी है यह हमें मानना पड़ेगा सिर्फ यह नहीं कि जेशंकर साथ बड़े बहुत खतरनाक हो जाता है कि जब वो दुनिया की पांचवीं बड़ी मईशद बन जाए और आप दिवालिया होने के करीब हो। आपका पड़ोसी तो उस वक्त ही बहुत खतरनाक बन जाता है कि जब आप आइमेफ के सामने नाक रगड़ रहे हो और आपका पड़ोसी स्टॉक एक्सचेंज में 5 प्रिलियन क्रॉस कर जाए आपका पड़ोसी आपका नेवर तो उस वक्त ही बहुत खतरनाक हो जाता है कि आपका नेवर तो उस वक्त ही आपके लिए बहुत खतरनाक हो जाता है कि जिस वक्त आपका और उसका कोई कमपैरिजन ही नहीं हो सकता अब यह जो मैं बार बार कहा रही हूं आपका परोसी तो उसी वक्त खतरनाक हो जाता है यह पाकिस्तान भी इसको ले सकता है और ये इंडिया भी इसको ले सकता है ये फिर दोनों पडोसी दोनों नेवर्स एक दूसरे के लिए खतरनाक हो जाते हैं क्योंकि जो गुर्बत है वो भी एक बहुत बड़ा जुर्म है और गुर्बत को छुपाने के लिए भी खत्म करने के लिए रोटी के लाले पड़े हो और दूसी तरफ जब आपके पास ताकत आ जाए तो फिर आपके सामने कुछ नहीं रहता फिर आप कहते हैं कि अब हमारे पास सब कुछ है हम अपने पाउं पर खड़े हैं तो आप कोई कुछ करके दिखा दे मेरा अनैलेसिस यह है मेरा तजिया यह है कि खतरनाक होना इस तरीके से तो शायद कुछ भी नहीं है कि किसी ने बॉडर क्रॉस करके देशित कर दी वहाँ पर की किसी ने बॉडर क्रॉस करके दूसी तरफ जो है वो उसको फाय लगा दिया असल में वो भी अपनी जगा पर है जितने हमले वो तरह है जो कुछ वो तरह दोनों के भी वो अपनी जगा पर लेकिन असल में रियालिटी यह है अगर आप गोर करें तो खतरनाक होना बेंजरस होना यह है कि आप जमीन पर हो और दूसरा असमान पर हो आप चाइना के दुरू कोशिश करके अपना मून मिशन करवाने की जो है वो जिद्ध जहत में हो जबके दूसरा दुनिया की बड़ी स्पेस एजनसी नासा के साथ मिल कर स्पेस प्रोग्राम्स कर रहा हूँ चांद पर पहुंच गया तो दोस्तों जैसंकर साब की मैं जितनी भी तारीफ करूं उनके विदेशनीती की जितनी भी तारीफ करूं वो कम है लेकिन एक बार हमारे विदेशनीती जैसंकर साब ने एक बुक लिखी और उसका समार हो रहा तो उसमें उन्होंने बताए कि विदेशनीती की जितने भी है उन्होंने रामायर और महाभारत से सिखिए ठीक है तो दुनिया के हर मंच में जब उनसे कोई पूछता है कि यार आप इतना अच्छे विदेश मंत्री कैसे हैं तो वो कहते हैं कि मैंने कुछ नहीं किया बस मैंने भारत के एनिसेंट जो बुक्स है चाहिए वो चानक्या की बुक हो चाहिए वो रामायर महाभारत हो मैंने बस उनको रीड किया और उनसे शिक्षा लिए इस वज़े से विदेश निती में हमारी थोड़ी मोडी सफलता हमें मिल जाती यह जैसंकर साब के वर्ट तो हर जगा जैसंकर साब भारतिय को प्रमोड करते हैं बड़े बड़े आते हैं वो कहते हैं हमने अंग्रेजों की बुक पड़ी यह वो बुक पड़ी अपने भारती संस्कृति को कभी अंतर राश्वी मंच पर नहीं ले जाते लेकिन नरेन मोदी जी और जैसंकर स चाहे इसरेल को सपोर्ट करना हो चाहे युएसे और भारत की रिलेसंसिप और भारत उनमें जो है बराबरी का हिस्सा मांगता हूं कि हम युएसे के सामने जुकेंगे निए उन सब पे चाहे वो कैनेडा के खिलाप जैसंकर साब ने ऐसे जवाब दिये कि पूरी अंतर जी को भी इसमें क्रेडिट जाता है कि उन्होंने दूसरी बाल लगा था विदेश मंत्री के तौर पे जैसंकर साब को कंटीन्यू करा वरना ऐसे विदेश मंत्री आते थे जुनको कुछ फटा ही नहीं होता था विदेश मंत्री बनके क्या गणना तो इससे भारत की में गड़ती थी यूडर ऐसी वीडियो के लिए तब तक के लिए धन्यवाद जेह हैं